मन में प्रेम व करुणा, वाणी में मिठास, चित्त में निर्विचारिता, दिनचर्या में संतुलन, यह सहजयोग की परंपरा है। सहजयोग की परंपरा क्या है, प्लीज़ थोड़ा ध्यान दें। मन में प्रेम व करुणा, वाणी में मिठास, चित्त में निर्विचारिता, दिनचर्या में संतुलन, यह सहजयोग की परंपरा है। एक जैसे अभी एजुकेशन के बारे में बात हो रही है, तो इसके बारे में श्री माता जी का जो सत्रह मार्च उन्नीस सौ पचासी में जो कहा है, education in Sahaja Yoga is very important, otherwise your intelligent will rust out. आपका जो है इंटेलिजेंट है वो ख़त्म ख़त्म हो जाएगा धीरे धीरे। You must have full education of Sahaja Yoga. Only giving relation is not the work. You must have so many other knowledge also, and you must, so, so people think that you are knowledgeable. The amount of education which you have, nobody had before, no saint had it. And Shri Mata ji जैसे टॉक्स हम सुनते हैं तो जितना नॉलेज हम लोगों को है, जितनी बातें हम लोगों को मालूम है, वो किसी सेंट को भी मालूम नहीं है, बहुत सारे साधुओं को मालूम नहीं है, साधु संतों को भी मालूम नहीं है। You the amount of education you had you had, nobody had before, no saint had it. So now you take full advantage, whatever your age, maybe, maybe जो भी आपकी उम्र हो, that does not matter, but you should all know what is Sahaja Yoga, what it means, how it works out. Shri माँ साथ हैं तो मुकद्दर साथ है, बिना उनके दिन भी लगती दिन भी लगता रात है, दूर जाऊँ तो सिर पे उनका हाथ है, मेरे लिए तो मेरी माँ ही मेरी कायनात है। देखिए, हम लोगों के पास में जो पैसे आते हैं वो पैसे कहाँ से आते हैं? जो आप लोग मंथली जो पूजा करते हैं उसमें कंट्रीब्यूशन करते हैं, उसके कारण हम लोगों के पास पैसे आते हैं और वो पैसा हम लोग बहुत ढंग से खर्चा करते हैं। कोई भी पैसा, श्री माता जी ने कहा है कि गलत ढंग से खर्चा नहीं होना चाहिए, इकोनॉमिकली खर्चा होना चाहिए, देख के खर्चा होना चाहिए। और उसके लिए हम लोगों की एक पैसा एक कमेटी है, वो डिसाइड करती है कहाँ कैसे कैसे खर्चा करना है। हम लोग जितने लोग आते हैं सहयोग के प्रोग्राम के लिए, ट्रस्टी हो चाहे कोई भी हो, वो कोई भी पैसा चार्ज नहीं करता, वो सब पैसा अपने पास से देते हैं। जबकि हम लोगों को परमिशन है कि कोई काम से भेजा जाता है तो हम लोग को ट्रस्ट से पैसा मिल सकता है, लेकिन हम लोग वो भी क्लेम नहीं करते। कोई काम से जाना पड़ता है किसी मीटिंग के लिए या कहीं पर बाहर जाना पड़ता है, और वैसे ही सभी जो सहयोगी आते हैं, दूसरे ट्रस्टी आते हैं, वो कभी कोई चार्ज नहीं करते। तो ये पैसा जो भी आ रहा है आप लोगों का पूरी तरह आता है और आप लोगों के लिए ही खर्चा हो रहा है। और हम लोगों ने सेंटर बनाने के लिए और दूसरे चीज़ों के लिए एक सौ पच्चीस लाख रुपये इस साल अभी तक दिए हैं, एक करोड़ पच्चीस लाख रुपया, जबकि हम लोगों के पास में जो कलेक्शन हुआ है वो भी इससे थोड़ा कमी हुआ है, पिछले साल का कुछ कैरी फॉरवर्ड था, उसके कारण हम लोगों ने ये रुपया दे सके। ये सब सेंटर्स बनाने के लिए दिया जा रहा है। अगर आप लोगों का नया सेंटर बनता है तो आप ज़मीन के लिए आप दीजिए, उसका जो जो पैसा रजिस्ट्री वगैरह का लगेगा वो हम लोग देंगे। उसके बाद में आप अपना नक्शा बना कर भेजिए। उसके बाद में जो नक्शा का बनने के बाद में आप कितना कंट्रीब्यूट करते हैं, कुछ चाहते हैं, उसमें भी हम लोग हेल्प कर रहे हैं। इसी तरह एक करोड़ पच्चीस लाख रुपया हम लोग को इस बार दिया गया है। मैरिज के लिए मैरिज के बारे में मुझे एक बात बतानी है। श्री माता जी ने क्या कहा है, we can not exit exist without marriage institution. बिना मैरिज की इंस्टीट्यूशन के हम लोग रह नहीं सकते। Marriage institution is a gift of God to human beings and not to animals. कोई एनिमल के यहाँ कोई मैरिज नहीं होती, जो मैरिज होती है ह्यूमन बींग्स के लिए होती है। ये श्री माता जी ने कहा है कि परमात्मा की ये गिफ्ट हिंदू हम ह्यूमन ह्यूमन लोगों के लिए दी गई है। We we are uh, gift and not to animals. We are not going to become again animals. हमको अगर मैरिज नहीं कर रहे हैं तो हम दोबारा जानवरों की संख्या में नहीं जा सकते। हम लोगों को मैरिज ज़रूरी है और सहज योग जो है वो गृहस्थियों के लिए ही है। दूसरी बात श्री माता जी ने जो कहा है कि बहुत सारा साधु संत और उच्च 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 व्यक्तित्व की आत्माएं पृथ्वी पर आने के लिए तरस रही है, लेकिन वो हर एक जगह नहीं जाएंगी, वो उन्हीं के यहाँ जाएगी कि जो शुद्ध हो, पवित्र हो और जो परमात्मा की शक्ति से परमात्मा की शक्ति से जान, जानता हो और परमात्मा से मिला हुआ हो, परमात्मा से जिनका योग हो, तो वो सहयोगियों के यहाँ ही आएगी। तो इसलिए ज़रूरी है कि जितने भी सहयोगी लड़के लड़कियाँ हैं शादी सहयोग में करें। कोई बता सकते हैं कि यहाँ पर कितने लोगों ने सहयोग में शादी की है, या कोई है अभी जो यहाँ पर हों, या जिनके बच्चों ने शादी की हो? आशीष तुम तो था, था आशीष कहाँ गया? एक जने आपके आपके तो जितने भी लोगों ने तो <laughs> जो जो भी सहयोग में शादी करते हैं उसमें श्री माता जी का आशीर्वाद होता है। सबसे बड़ी बात है जो श्री माता जी के आशीर्वाद के कारण ही ये शादी होती है। और जो हम लोगों के पास जितने फॉर्म आते हैं वो उसमें लड़कियों के फॉर्म बहुत ज़्यादा होते हैं, लड़कों के फॉर्म बहुत कम होते हैं। हो सकता है लोगों को मन में यह लालच हो कि लड़कियों का फॉर्म ज़्यादा, लड़कियों से को दहेज नहीं देना पड़ता और वहाँ पर लड़कों का दहेज ले लेते हैं, लेकिन उससे आपका वो टेम्प्रेरी फ़ायदा है। और उसके बाद में अगर एक भी लड़के की शादी अच्छी जगह हो गई और वो उसके यहाँ कोई बच्चा आ गया तो वो देखिए सारे कई जन्मों तक आपका नाम करेगा, कई जन्मों तक आपका नाम होगा। ये लगेगा कि भाई ये इस परिवार में ये कोई साधु संत की आत्मा आ गई है। तो ये ज़रूरी है कि आप लोग पूरी तरह और ये विश्वास रखें कि हमारे यहाँ जो शादियाँ होती है वो पूरी श्री माता जी की गाइडेंस के द्वारा ही होती है। जिस तरह श्री माता जी ने गाइडेंस कर रखा है, जितने फॉर्म होते हैं श्री माता जी के सामने रखे जाते हैं, उनका एक कंप्यूटर पर कंप्यूटर पर एक डिटेल बनाई जाती है। डिटेल बनाने के बाद में क्योंकि लड़कियों के फॉर्म ज़्यादा होते हैं, लड़कों के फॉर्म कम होते हैं, जितने लड़के आते हैं उनका फॉर्म देखकर उसके माफिक कंपेटेबिलिटी देखी जाती है, उनकी एजुकेशन क्या है, उनके फैमिली में क्या है, किस तरह है, वो देख कर फिर श्री माता जी के सामने सारे वो मैच करके फॉर्म रखे जाते हैं। उसमें से तीन में से चार में से एक लड़की का सिलेक्शन होता है जो कि सबसे ज़्यादा वाइब्रेशन आते हैं, उसमें चार जने या तीन जने मिलकर वाइब्रेशन सेलेक्ट करते हैं। तो इस तरह से पूरा प्रोसीजर पाया जाता है। हम लोगों का इसमें कोई भी हाथ नहीं रहता, सारा का सारा श्री माता जी के वाइब्रेशन के द्वारा ही सिलेक्शन होता है। और इसमें कोई भी ये नहीं सोचे कि इसलिए हम लोग आपको ये कहना चाहते हैं जितने भी हो लड़कों के फॉर्म भी भेजें और लड़कियों के फॉर्म भी भेजें ताकि शादियाँ ठीक से हो सके। इस बार हम लोगों ने दो बार शादियों करने का निश्चय किया है। इस बार जो इक्कीस मार्च को बर्थडे पूजा है वहाँ पर भी शादियाँ होगी, तो जल्दी से जल्दी जिन्होंने फॉर्म भेजना चाहते हैं वो भेज दें। और पुराने फॉर्म अगर भेजे हैं उनके लड़कियों की शादियाँ नहीं हुई है तो वो एक लिख कर भेज दें कि हमारा पुराना फॉर्म कंसिडर कर लिया जाए, हम शादी करना चाहते हैं, तो इससे से ये हो जाएगा। दूसरा हम लोग ये देखते हैं अगर लड़की किसी जगह शादी करने जा रही है तो उसके घर में माँ बाप सहयोग करते हैं कि नहीं करते, क्योंकि अगर वो सहयोग नहीं करते हो सकता है लड़की को प्रॉब्लम हो, तो उस तरह के लोग फैमिली में हम लोग जहाँ तक होता नहीं देते। कोई कारण से लड़का अगर लड़के अलग रह रहा हो तब हम लोग दे देते हैं उस उसको जगह के। तो इस तरह सभी तरह की चीज़ों को देखते हुए करते हैं। दूसरा सबसे बात बड़ी बात है कि श्री माता जी के आशीर्वाद से शादी होती है, और जब शादियाँ होती है तो जो मंत्रोच्चार होते हैं वो सारे श्री माता जी द्वारा गाइड किए हुए होते हैं। और उससे आप देखा होगा कि लोगों के घर में जो है चैतन्य आ जाता है। जब लड़की सहयोग से आती है तो बहुत बड़ा चैतन्य घर में आता है। वो सुबह से ही अपना ऑल्टर वगैरह साफ करती है, भजन बजा चलाती है, भजन बजाती है, और लोगों को एक आराम भाई बहुत अच्छा घर में माहौल रहता है। तो इसलिए सहज की शादी में मेरा तो यही ख्याल है आप लोग सब कोई करें। मेरी बेटी की भी शादी सहज में हुई है, और भी कई लोग हैं जिनकी शादियाँ यहाँ पर हो सकता है कि नहीं पता नहीं, उनके इनके तीनों बच्चों की शादियाँ सहज में हुई है। तो यही मेरा रिक्वेस्ट है और ज़्यादा नहीं बोल के ये इतना मेरे ख्याल है। जैसे मत।